नमस्कार रंगदे बसंती देखना शुरू कर चुके हैं आप दोस्तों भारत और पाकिस्तान के क्रिकेट मैच के बाद विवाद अभी जारी है रविवार को खेले गए T20 विश्व कप मैच में पाकिस्तान की जीत पर जश्न बनाने के कारण राजस्थान में एक प्राईवेट स्कूल की महिला टीचर को निश्काशित कर दिया गया असल में एक महिला टीचर ने पाकिस्तान की जीत के बाद अपने वाट्चप स्टेटस पर पाकिस्तानी क्रिकेटर्स की तस्वीर लगा कर लिखा था जीत के, We won! एक बच्चे के पिता ने जब ये स्टेटस देखा तो उन्होंने टीचर नफिसा को मैसिज किया पूछा कि क्या वह पाकस्तान की जीट से खुश है तो जवाब मिला हाँ इसके बाद टीचर का ये स्टेटस देखते ही देखते वाइरल हो गया और कई संगठनों की ओर से इसका विरोध जताया गया जब ये मामला उठा तो स्कूल ने नफिसा को निस्काशित कर दिया अब नफिसा सामने आई और कुछ यू सफाई दी सर अचली ये था कि हम मैच देख रहे थे तो हमने घर में ही दो टीम्स डिवाइट कर ली थी और हम अपनी अपनी टीम्स को सपोर्ट कर रहे थे बस इसका ये कोई भी मतलब नहीं था कि मैं पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे है तो किसी ने मुझे मेसेज किया तो उस पे मैंने उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हो तो हसी मजाग का ही मूड चल रहा था तो मैंने और उन्होंने अपने मेसेज के आगे इमूज ही डाले थे तो मुझे लगा ये हसी मजाग का मेसेज है तो मैंने उनको येस कर दिया पर इसका मतलब कहीं भी नहीं है कि मैं पाकिस्तान को सपोर्ट करती हूँ मैं इंडियन हूँ I love India और मैं इंडिया से उतना ही प्यार करती हूँ जितना आप सब ही लोग प्यार करते हैं तो यहां मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था और अगर आप किसी को भी ऐसा लगा हूँ जो मैंने भी ऐसास किया कि वो अच्चली गलत हो गया है तो जैसे ही मैंने ऐसास हुआ कि मैंने गलती कर लिया है तो मैंने रातो राती मैंसे वो स्टेटिस डिलीट कर दिया क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि हाँ actually शर्द ये गलत वे में जा रहा है तो मैंने अब से स्टेटिस को डिलीट कर दिया और मैं आप सभी सवे माफी मांगना चाती हूँ कि ऐसा मेरा कोई मतलब नहीं था और किसी को ठेस पौची हो उसके लिए आम मेरी सौडी है